नमस्कार, स्वागत है आपका, आपके साथ मैं आकांक्षा राजपूत। नोएडा को सीएम की सौगात। जी हां, सीएम योगी आज नोएडा, ग्रेटर नोएडा के दौरे पर रहेंगे। वृंदावन से नोएडा के लिए रवाना हो चुके हैं सीएम योगी और आज नोएडा में सत्रह सौ करोड़ की योजनाओं की सौगात देंगे। पटला ओवरब्रिज का लोकार्पण करेंगे, यूपीएससी के सफल अभ्यर्थियों से मुलाकात करेंगे, आधुनिक रोबोट बनाने वाली कंपनी एडवर्ब टेक्नोलॉजी का उद्घाटन करेंगे। सीएम योगी के दौरे को लेकर तीन हजार अधिकारी कर्मचारी तैनात किए गए हैं। आज नोएडा वासियों को एक बड़ी सौगात सीएम योगी देने वाले हैं। यहां पर सत्रह सौ करोड़ की परियोजनाओं की सौगात देंगे सीएम योगी। परतला ओवरब्रिज का लोकार्पण करेंगे। देखिए, परतला ओवरब्रिज आप चूंकि पिछले कई दिनों से यहां पर निर्माण कार्य चल रहा था, जिसकी वजह से जो नोएडा एक्सटेंशन की तरफ लोग जाते हैं उनको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, जाम की स्थिति बनी रहती थी। आ, ऐसे में एक बड़ी सौगात के तौर पर इसे देखा जा रहा है। सीएम आज उद्घाटन करेंगे और ये सौगात देंगे नोएडा वासियों को, क्योंकि शाम छह बजे से नौ बजे के बीच की स्थिति वाकई बहुत खराब होती थी, काफी लोगों को टाइम लग जाता था। महज पंद्रह मिनट के रास्ते को कवर करने में आधा से एक घंटे का समय लगता था, ट्रैफिक की स्थिति इतनी ज्यादा होती थी। और अब इसके बनने के बाद ये बहुत बड़ी सहूलियत के तौर पर देखा जा रहा है जो लोग नोएडा एक्सटेंशन की तरफ रहते हैं या उस साइड जिन लोगों को जाना है। तो ये सौगात एक तो आज सीएम योगी देने वाले हैं, उसके बाद यूपीएससी टॉपर से मुलाकात करने वाले हैं और साथ ही आधुनिक रोबोट बनाने वाली कंपनी एडवर्ब, जिसका उद्घाटन यहां पर सीएम योगी करने वाले। एडवर्ब टेक्नोलॉजी का उद्घाटन सीएम करेंगे। तमाम तैयारियां पूरी कर ली गई है सीएम योगी के दौरे को लेकर, उनके सभी कार्यक्रमों को लेकर। हालांकि बारिश हो रही है तो ऐसे में थोड़ी दिक्कतें जरूर हैं। ये देखिए, ये पतला ओवरब्रिज के बारे में भी हम आपको इस वक्त बता रहे हैं। किसान चौक की ओर जाने वालों को यहां से राहत मिलने वाली है और गाजियाबाद, हापुड़ जाने वाले लोगों को भी यहां से सीधा सीधा फायदा होगा। जैसे मैंने कहा कि जाम की बहुत दिक्कत थी, तो ऐसे में एक बड़ी राहत के तौर पर इसे देखा जा रहा है। इक्यासी करोड़ की कुल लागत आई है इस परियोजना में। ओवरब्रिज की कुल जो लंबाई है छह सौ सत्तानवे मीटर है और अब बनकर तैयार हो चुका है। छह लेन है इस ओवरब्रिज पर, जिसका आज यहां पर सीएम योगी उद्घाटन करने वाले हैं। सीएम योगी आज चूंकि मथुरा दौरे पर भी रहे, दूसरा दिन था उनके मथुरा दौरे का। हालांकि अब से कुछ देर बाद वो नोएडा के लिए रवाना होंगे, लेकिन आज भी उन्होंने कुछ साधु संतों से मुलाकात की है। उनका क्या कुछ कहना है, उनसे बातचीत की जी मीडिया संवाददाता कन्हैया ने, आपको सुनना चाहिए। मुलाकात के दौरान जो बातचीत हुई है उसके बारे में साधु संतों की तरफ से क्या कुछ कहा गया वो आपको सुनवाएंगे। लेकिन देखिए, अभी अगर हम मथुरा की भी बात करें तो मथुरा में भी सीएम ने बड़ी सौगात मथुरा वासियों को दी है और अब चूंकि आज नोएडा में एक बड़ी सौगात सीएम देने जा रहे हैं, कई सारे कार्यक्रम है, यूपीएससी टॉपर से मिलेंगे और साथ ही पर्थला फ्लाईओवर की अगर हम बात करें तो इसकी सौगात भी आज नोएडा वासियों को देने जा रहे हैं। इस वक्त हमारे सहयोगी बलराम हमारे साथ नोएडा से जुड़ रहे हैं, नोएडा स्टेडियम में मौजूद हैं, सीधा उन्हीं का रुख कर लेते हैं। बलराम, किस तरह की तैयारी आप देख रहे हैं? बारिश है तो ऐसे में जाहिर सी बात है दिक्कत जरूर वहां पर हो रही होगी। प्रशासन की तैयारी पूरी थी लेकिन उसके बावजूद भी अब तस्वीर थोड़ी अलग जरूर नजर आ रही होगी। अभी की तस्वीर वहां से कैसी, क्या अपडेट जरा बताइए।
देखिए, करीब साढ़े दस बजे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath Noida स्टेडियम पहुंचेंगे, लेकिन जिस तरीके से आज मौसम खराब है उसको लेकर के कहीं ना कहीं जो व्यवस्था थी वो अव्यवस्थित हो गई है। यही वजह है कि जो अधिकारी हैं वो लगातार व्यवस्था को चुस्त और दुरुस्त करने की कवायद कर रहे हैं। हम सीधे आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाएंगे कि किस तरीके से यहाँ पर तैयारी की गई है। आप देख सकते हैं बैठने का यहाँ पर विशेष इंतजाम किया गया था, लेकिन आप देख सकते हैं कि पानी पंडाल के अंदर तक भरा हुआ है। यही वजह है कि पानी को निकालने की कोशिश अधिकारियों की तरफ से की जा रही है ताकि यहाँ पर लोग बैठ सके, क्योंकि कुछ ही देर में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath स्टेडियम पहुंचेंगे और सबसे पहले वो जनसभा को संबोधित करेंगे। उसके बाद करीब सत्रह सौ उन्नीस करोड़ की कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करके नोएडा वासियों को बड़ी सौगात देंगे। साथ